सोनगढ़ में केंद्रीय संरक्षण मंत्री डॉक्टर सुभाष रामराव भामरे ने बीजेपी की सभा को संबोधित किया। अपने संबोधन में संरक्षण मंत्री ने बीजेपी के विकास कार्य का बखान कर विपक्ष पर जमकर हमला बोला। गुजरात के सोनगढ़ में केंद्रीय संरक्षण मंत्री सुभाष रामराव भामरे ने बीजेपी की सभा को संबोधित किया। इस संबोधन में बीजेपी के महामंत्री बापू भाई पाटल, भाजपा के कार्यकर्ता और पदाधिकारी सहित 500 से भी ज्यादा महाराष्ट्रियन समाज के लोग और अन्य समाज के भी लोग उपस्थित रहे। डॉक्टर सुभाष भामरे ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि जनता के आशीर्वाद से मैं सांसद बना हूं। बीजेपी के विकास कार्य का बखान कर उन्होंने कहा कि 2017 में मोदी की लहर देखने को मिली, जहां मोदी सरकार के नारे गूंज उठे थे। चुनाव पर जोर देते हुए उन्होंने कहा कि इस बार पूरे विश्व की नजर गुजरात चुनाव पर है। विपक्ष पर कटाक्ष कर उन्होंने कहा कि पिछले कई सालों से कांग्रेस ने जनता को निचोड़ दिया था, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात में विकास किया, जिससे उद्योग और रोजगार के स्तर पर प्रगति आई। कांग्रेस पर प्रहार कर उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक कर पाकिस्तान को सबक सिखाया है। आपको बता दें कि सुभाष भामरे ने मराठी में भाषण देकर जनता से बीजेपी को जिताने की अपील की। सोनगढ़ से हेमंतभाई राणा की रिपोर्ट।